सवाल है, किसी भी क्रिमिनल केस में सबसे ज़रूरी क्या होता है? तो सीधा सा जवाब होगा कि आरोपी का बचाव सबसे ज़रूरी होता है। दूसरा सवाल होगा कि आरोपी का बचाव कैसे करते हैं? तो इसका जवाब है कि आरोपी के बचाव को दो तरह से किया जाता है। या तो दिखाते हैं कि जहाँ अपराध हुआ है, आरोपी वहाँ पर था नहीं, उसने कुछ किया नहीं। या फिर यह दिखाते हैं कि जो भी आरोपी के दिया, जो भी आरोपी के द्वारा किया गया बताते हैं, जिस भी अपराध का आरोप लगा है, उस पूरे कृत्य को समग्र रूप से देखने से भी अपराध की परिभाषा पूरी नहीं होती है, इसलिए आरोपी के द्वारा किए गए कार्य को अपराध नहीं कहा जा सकता है। सवाल है कि आरोपी के कार्य से अपराध की निर्मित होती है या नहीं होती है, इसका क्या अर्थ है? तो इस बात का जवाब यह है कि आईपीसी में या जो अभी नया बना है बीएनएस में, भारतीय न्याय संहिता में लिखी गई परिभाषा को पढ़ने पर और Supreme Court द्वारा दी गई व्याख्या को पढ़ने पर यदि उस कृत्य से अपराध का निर्माण होता हुआ दिखाई देता है तो कहा जाता है कि हाँ, उस कृत्य से अपराध निर्मित हुआ और यदि आरोपी के कृत्य से वांछित चीज़ें प्रूव नहीं होती हैं तो कहते हैं कि इससे कोई अपराध की निर्मित नहीं हुई है। इन पिछले दो पैराग्राफ्स में किसी भी बेहतरीन एडवोकेट व ज्ञानवान लॉ प्रोफेसर बन सकने की पूरी कथा छिपी हुई है। एलएलबी के दौरान वह कानून की परिभाषा पढ़ता है, Supreme Court जजमेंट्स को पढ़ना, कैसे उसमें से कानून निकालना, ये सब बातें सीखता है। और कोर्ट प्रोसीडिंग्स के दौरान वह इनको आरोपी के हक में प्रयोग करना सीखता है। अभी हाल में Supreme Court ने सेक्शन 304 बी आईपीसी या नए कानून के 80 बीएनएस के एक आरोपी को इस आधार पर बरी कर दिया है कि यदि उसके सभी कृत्यों पर गौर करें तो भी आरोपी के कृत्यों से सेक्शन 304 बी आईपीसी का अपराध होता हुआ दिखाई नहीं पड़ता है। दहेज हत्या की परिभाषा पूरी होती हुई नज़र नहीं आती है। आज की केस का नाम है Chabi Karmakar versus State of West Bengal, criminal appeal number 1556 of 2013, जिसे जस्टिस सुधांशु धुलिया और जस्टिस जेबी पारदीवाला की बेंच ने 29 अगस्त 2024 को, यानी कि बस कुछ ही दिन पहले डिसाइड किया है। Supreme Court ने इस निर्णय में आरोपी को बताया है कि यदि थोड़ा बदलकर कोशिश की जाती तो आरोपी को यही रिलीफ जो हमारे सामने मिला है वहीं Trial Court में मिल सकता था।
आरोपी व उसके एडवोकेट्स को उन्हीं पॉइंट्स पर क्रॉस करना था, उन्हीं पॉइंट्स पर आर्ग्यूमेंट्स करने थे जो SUPREME COURT ने बताए हैं, लेकिन ट्रायल के दौरान उल्टा ही हुआ है। जरूरी चीजों पर ध्यान नहीं दिया गया, परिभाषा के बिंदुओं को परखा नहीं गया और इसलिए गैर जरूरी बातों पर सारा का सारा क्रॉस किया गया है, जिससे आरोपी को सजा हो गई है और सब जरूरी गैर जरूरी पॉइंट्स पर चीजें गड्ढमड हो गई हैं और आरोपी उन सब बातों का लाभ नहीं ले पाया है, सजा को पा गया है।
अब हमने तय किया है, जिन केसेस में हमसे पूरा Cross Examination तैयार करवाया जाएगा, उन केसेस में सेक्शन 313 सीआरपीसी के कथन पर हम लोग अपने क्लाइंट्स की मुफ्त सहायता किया करेंगे। जिन केसेस में आपके द्वारा किए गए Cross Examination में तथा 313 के कथन में दिए गए उत्तरों में तालमेल नहीं होता है, उनमें पूरी सफलता नहीं मिल पाती है। अभी हाल के वर्षों में SUPREME COURT ने दोबारा से सेक्शन 313 सीआरपीसी तीन सौ इक्यावन बी एन एस एस को बहुत महत्व देना शुरू कर दिया है। उस आधार पर सेक्शन 313 सीआरपीसी के कथन में आपका उत्तर आपके Cross Examination तथा पूरी लाइन ऑफ डिफेंस की सीध में होना चाहिए, ताकि कोर्ट को लगे कि आपने अपना पक्ष त्रुटिहीन रूप से सिद्ध कर दिया है।
SUPREME COURT ने कहा कि किसी भी केस में सेक्शन 304 बी आईपीसी या 80 बीएनएस लगने के साथ ही सेक्शन 113 ए इंडियन एविडेंस एक्ट अपने आप लग जाता है। उन्होंने कहा कि सेक्शन 304 बी आईपीसी लगने की स्थिति में केवल चार पॉइंट्स आरोपी को देखने होंगे, जो हमने यानी कि SUPREME COURT ने Rajendra Singh versus state of Punjab 2015 6 SCC 477 में बताए थे। इन चार बिंदुओं के अलावा कुछ भी और कोई चीज देखे जाने की आवश्यकता ही नहीं है। अन्य किसी भी परिस्थिति को प्रूव या डिस्प्रूव किए जाने की जरूरत नहीं है। इस Rajendra Singh versus state of Punjab में जिन चार बिंदुओं को बताया गया था, जिनके आधार पर सेक्शन 304 बी आईपीसी के अपराध का निर्माण होता है, वो बिंदु इस प्रकार से बताए गए थे। पहला, महिला की मृत्यु जलने से या शारीरिक चोट से या साधारण परिस्थितियों की अपेक्षा अन्य किसी तरीके से हुई हो तो सेक्शन 304 बी आईपीसी का पहला पॉइंट वहां पर उपलब्ध होगा। दूसरी बात है कि उस महिला की यह मृत्यु शादी के सात सालों के भीतर हुई हो। यदि शादी के सात साल के बाद होगी तो वहां सेक्शन 304 बी आईपीसी नहीं लग पाएगा, उसे सात सालों के भीतर होना चाहिए। तीसरा पॉइंट जो SUPREME COURT ने बताया है, मृत्यु से पहले पति या पति के रिश्तेदारों के द्वारा महिला के साथ उत्पीड़न किया गया हो, उसको चोट मारी गई हो, उसके साथ क्रूरता की गई हो, यह आवश्यक है। अंतिम पॉइंट उन्होंने बताया कि पति या पति के रिश्तेदारों के द्वारा महिला के साथ किया गया यह उत्पीड़न दहेज की मांग को लेकर किया गया हो।
इसमें यह जानना भी ज़रूरी है कि बात केवल इतनी ही नहीं है कि महिला का उत्पीड़न हो तो सेक्शन चार सौ अट्ठानवे ए आईपीसी और उत्पीड़न से मौत हो जाए तो सेक्शन 304 बी आईपीसी लगा दिया जाए। बात इससे थोड़ी ज़्यादा है। Dinesh Seth versus state of NCT Delhi 2008 14 SCC चौरानवे में Supreme Court ने यह बताया था कि सेक्शन चार सौ अट्ठानवे ए आईपीसी में उत्पीड़न का क्षेत्र बहुत व्यापक है। इसमें पति या उसके रिश्तेदारों के द्वारा की जाने वाली हर प्रकार की हिंसा कवर हो जाती है। हालाँकि क्रूअल्टी या क्रूरता शब्द का उपयोग दोनों सेक्शंस में, चार सौ अट्ठानवे ए में और 304 बी में दोनों में यह मिलता है। सेक्शन 304 आईपीसी की क्रूरता में केवल मृत्यु के मामले देखे जाते हैं। यह क्रूरता शादी के सात सालों के भीतर और दहेज की मांग के संबंध में की जानी चाहिए। महिला के साथ मारपीट या उसकी हत्या करना 304 बी में शामिल नहीं है, जब तक कि यह दहेज मांगने के विषय में ना हो। जबकि चार सौ अट्ठानवे ए में दहेज, बिना दहेज, सात साल सात साल से ज़्यादा सब बातों को समेट लिया जाता है। डंडा, आग, मिट्टी तेल सब कुछ चार सौ अट्ठानवे ए में कवर हो जाते हैं। इसमें सब प्रकार की हिंसा, सब प्रकार की क्रूरता और सब प्रकार का उत्पीड़न इसके अंदर समाहित हो जाता है। प्राय होता यह है कि जिस सेक्शन में चार्ज लगाया जाता है, उससे दूसरे सेक्शन में सजा नहीं सुनाई जा सकती है। यदि रेप का चार्ज कोर्ट ने लगाया है और लड़की कोर्ट में आकर कहती है कि ज़बरदस्ती पेट भी साफ़ करवा दिया गया था, गोली खिलाई गई थी तो कोर्ट सेक्शन 313 आईपीसी में सजा नहीं कर सकेगी, क्योंकि ट्रायल के शुरू में चार्ज की स्टेज पर 313 आईपीसी का चार्ज लगाया ही नहीं गया था। तो जो चार्ज लगाया जाएगा, उसी पर एविडेंस दिया जाएगा और उसी पर दोषी या बरी का फैसला सुनाया जाएगा। इसलिए आप देखते होंगे कि जब भी हमें कोई केस सौंपा जाता है तो हम उसका Cross Examination लिखने से पहले हमेशा आपसे चार्ज की मांग करते हैं। हमें दिखाइए क्या चार्ज कोर्ट ने आरोपी के खिलाफ लगाया था, उसी ही के आधार पर सही Cross Examination लिखा जा सकेगा। लेकिन कई बार स्थिति बहुत विचित्र हो जाती है। Paranagouda versus state of Karnataka 2023 SCC online SC तेरह सौ उनहत्तर में एक दहेज हत्या के मामले में पहले सेक्शन 323, चार सौ अठानवे ए, 504, चौंतीस आईपीसी में केस दर्ज करवा दिया गया था। बाद में जब महिला की मृत्यु हो गई तो उसमें सेक्शन 304 बी आईपीसी भी लगा दिया गया। लेकिन ट्रायल के दौरान दहेज की मांग का गवाह होस्टाइल हो गया। उसने यह नहीं कहा कि जो भी महिला के साथ उत्पीड़न होता था वह दहेज की मांग के लिए होता था या दहेज की मांग को लेकर होता था। पति द्वारा उत्पीड़न को दहेज की मांग के साथ नहीं जोड़ा जा सकता था, क्योंकि गवाह होस्टाइल हो गया था, उत्पीड़न तो था, लेकिन वह दहेज की मांग के संबंध में नहीं था। Supreme Court ने सेक्शन चार सौ अठानवे ए आईपीसी का सहारा लिया। चार सौ अठानवे ए के उत्पीड़न को महिला की अस्वाभाविक मृत्यु के साथ जोड़ा गया और कोर्ट द्वारा पाया गया कि उस उत्पीड़न के आधार पर महिला को मृत्यु की तरफ धकेला गया था। Supreme Court ने आरोपी को चार सौ अठानवे ए के साथ साथ 306 आईपीसी में भी दोषी पाया और उसको सजा सुनाई। हालांकि आमतौर से ऐसा नहीं होता है, लेकिन Supreme Court का कानून कानून होता है, तो उन्होंने उसको बदल दिया। जोड़ तोड़ के द्वारा आरोपी को सेक्शन 306 आईपीसी की ऐसी सजा इस तरह से सुनाए जाने का भारत में यह पहला मामला है और मुझे लगता है कि शायद एकमात्र मामला है। इस तरह से ingredients को तोड़ने से क्या लाभ होने वाला है? जो अपराध है उसको हम ingredients में तोड़कर देखें तो उससे हमें क्या लाभ होने वाला है। इसके द्वारा Supreme Court ने बताया कि जब केस को डिफेंड किया जाता है तो सबसे पहले यह देखा जाना चाहिए और लिस्ट बनाई जानी चाहिए कि केस में आपको करना क्या है। सबसे पहले यह देखना होगा कि कोर्ट ने किन-किन अपराधों का charge लगाया है और जिन-जिन अपराधों का सेक्शंस का charge लगाया गया है उन अपराधों के ingredients क्या होते हैं, अर्थात उनके घटक क्या होते हैं। केस में सफल होने के लिए, आरोपी को बरी करवाने के लिए उन ingredients को तोड़ने का काम किया जाना चाहिए। जैसे अभी इस परान गौड़ा वाले केस में जैसे दहेज वाला घटक गायब हुआ तो कोर्ट के सामने 304 बी आईपीसी में सजा करनी मुश्किल पड़ने लगी और उन्होंने उसके लिए फिर एक अल्टरनेटिव रास्ता खोजा। लेकिन ये तो Supreme Court था जिसने ऐसा कर दिया। एक Trial Court के पास ऐसा करने की कोई शक्ति नहीं होती। यदि आपने वहां से इंग्रेडिएंट को गायब कर दिया तो आरोपी को बरी करना उस Trial Court की व्यवस्था हो जाएगी। अब अगला कदम सोचिए, क्योंकि बदलाव अब यहीं से होने वाला है। Indian Legal System द्वारा बताए गए रूल्स व नियमों के तहत क्रॉस करके यदि आप अपराधों के किसी भी एक ingredients को तोड़ दें, वहां से उसको गायब कर दें, यानी कि अपने क्रॉस के द्वारा उस इंग्रेडिएंट को डिस्प्रूव कर दें, तो क्या होगा? आपके आरोपी को सजा करने में Trial Court को चक्कर आ जाएंगे। जैसे चाबी कर्माकर वाले वर्तमान केस में दहेज की डिमांड का आरोप तोड़ दिया जाने से पूरा केस खुद ही निपट गया था। निर्णय में Supreme Court ने कहा कि दहेज की मांग साबित नहीं हो पाती है और इसलिए हम इस आरोपी को बरी करते हैं, और उन्होंने आरोपी को बरी कर दिया।
यहां Supreme Court ने सब आरोपियों को समझाया है कि किसी भी अपराध को उसके ingredients यानी कि उसके घटकों के द्वारा प्रूव या डिस्प्रूव किया जा सकता है। इधर उधर तथ्यों के जंगल में भटकने का कोई लाभ नहीं है। जैसे यदि मर्डर है तो देखो उसके चारों ingredients हैं या नहीं हैं। यदि रेप है तो देखो उसके दोनों ingredients हैं या नहीं है। चीटिंग है या एक्सटोर्शन है या रोबरी है तो उसके आवश्यक घटक कौन कौन से होते हैं और वे चार्जशीट में मौजूद हैं या नहीं है। अगले स्टेप में देखो कि वे ingredients अर्थात घटक केस फाइल के रिकॉर्ड पर साक्ष्यों के द्वारा कोरोबोरेट किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं। यदि वे घटक फाइल में मौजूद हैं और साक्ष्यों के द्वारा कोरोबोरेटेड भी हैं तो उसके बाद देखो कि इन घटकों में से किस किस घटक को तोड़ा जा सकता है, किस किस इंग्रेडिएंट को गायब किया जा सकता है। ऐसे में यदि आप एक से अधिक ingredients को तोड़ पाते हैं तो यह आपको अधिक सुरक्षित करता है। सबसे अंत में ingredients को तोड़ने के यंत्र के रूप में Indian Legal System के Cross Examination के नियमों को देखो। Indian Legal System ने अपने अलग अलग वीडियोस में बताया है कि किस किस घटक को कैसे तोड़ा जाए। हमने परत दर परत विकसित करके ऐसा कानूनी सिस्टम तैयार कर लिया है जिसको अपनाने से आप किसी भी आरोप के ingredients को छिन्न भिन्न कर सकते हैं। यही बात इस वाले केस में और समय समय पर दूसरे केसेस में Supreme Court ने आपको बताई है कि आपको किन किन तकनीकों से बचाव करना चाहिए। आपको Supreme Court की इन साइलेंट शिक्षाओं को पढ़ लेना चाहिए। ये आपके बचाव के एकमात्र उपाय हैं। हमारे अनेक व्यूअर्स हमारे पास तब आते हैं जब बहुत देर हो चुकी होती है, उनके केसेस के Cross Examinations खराब हो चुके होते हैं। भारतीय न्यायिक व्यवस्था में केस मुख्यतः तीन गवाहों पर टिका होता है। पहला प्रोसिक्यूट्रिक्स, दूसरा एक्सपर्ट Witness जैसे डॉक्टर्स या एफएसएल एक्सपर्ट्स, और तीसरा investigating officer of the case यानी कि आईओ। इनमें से यदि किसी भी गवाह का Cross Examination अप्रभावी रहता है तो चाहे आप कुछ कर लें, उसमें सजा से बचाव मुश्किल हो जाता है। अपील चाहे वह हाई कोर्ट में हो या Supreme Court में हो, केवल ओपिनियन का फेर होती है। आपके केस की मजबूती आपका Cross Examination ही होता है। जैसे व्यक्ति का आभूषण उसका ज्ञान होता है, केस का आभूषण उसमें किया गया Cross Examination होता है। हम निरंतर फॉल्स allegation वॉरियर्स को तथा यंग एडवोकेट कलीग्स को अपने Cross Examination निरंतर भेजते रहते हैं।
अपने।
क्रिमिनल ट्रायल में दूसरा अवसर नहीं मिलता है, जो अवसर आपको मिला है क्रॉस करने का उसे गंवाइए नहीं। हमारी वेबसाइट Indian Legal System dot O R G पर विजिट करें, हमारा YouTube channel Indian Legal System देखें और झूठे आरोपों से बचने की युक्ति सीखें। हमारे व्हाट्सएप नंबर जो सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है उस पर मैसेज भेजें, मेंबर बने और सहायता का लाभ पाएं। आपसे अगली वीडियोस में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए प्रणाम।